Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel AD Singh physics पर। तो हमने यूनिट 5 को स्टार्ट किया था लास्ट के लेक्चर्स के अंदर, और हमने फीडबैक जो रेजिस्टेंस था वो हमने पढ़ा था, बारकाउजन कंडीशंस को हम डिस्कस किया था, ऑक्सीलेटर का प्रिंसिपल क्या था, ये सारी बातें हम डिस्कस कर चुके हैं। आज अपन पढ़ने वाले हैं circuit requirement of self existence oscillator. Circuit किस तरीके का सर्किट हमें रिक्वायरमेंट है, और दो फिगर दिए गए आपके सामने, दोनों फिगर को बड़े डिटेल में पढ़ेंगे। बारकाउजन कंडीशंस पढ़ी थी हमने, उनका भी यूजेबल लेंगे, क्या-क्या कंडीशंस आती हैं, और आने वाले सर्किट यानी ऑसिलेटर बनाएंगे तो ऑसिलेटर में बारकाउजन कंडीशन की क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो देखिए प्लीज, सबसे इंपॉर्टेंट बात, सर्किट रिक्वायरमेंट किस लिए चाहिए? सेल्फ एग्जिस्टेंस ऑसिलेटर यानी स्वयं, यानी हमारे पास क्या कहता है स्वयं उत्तेजित दोलन, यानी जो अपने आप क्या करें, ऑसिलेटर बनाएं बिना किसी अदर सर्किट की सहायता से। तो देखिए आप, सबसे पहले मेरे पास फिगर फर्स्ट के अंदर दिया गया है, ए जो है वो हमारा एम्पलीफायर है, प्रवर्धक है, और उसके बाद जो हमारे पास तीन दिए गए, 1 2 एंड 3। अब 1 2 एंड 3 का मतलब समझिए, 1 2 एंड 3, यहां पर हमने कॉमन एमीटर सर्किट का यूज किया, यानी कॉमन एमीटर, ओके। तो हमने कॉमन एमीटर को जो है ट्रांसमीटर एम्पलीफायर का यूजेबल किया है, ट्रांसमीटर एम्पलीफायर का यूजेबल लिया है, ओके। अब अपन बात करें कि Z1, Z2 और Z3 क्या है। Z1, Z2 और Z3 ये तीनों ही क्या है, देखिए ये दोनों सीरीज के अंदर है, ये सीरीज दोनों मिलकर आगे किसके अंदर है, पैरेलल के अंदर है। तो यहां पर हम क्या करेंगे, Z1, Z2 और Z3 तीन जो रेजिस्टेंस हैं उसका एक रिजल्टेंट बना लेंगे, ओके। तो ये तो बात हुई सिंपल वे की। अब हमने लास्ट के लेक्चर्स के अंदर जो बेसिक पार्ट था उसके अंदर हमने कंडीशंस पढ़ी थी जो फीडबैक के लिए। अब सबसे पहले ऑक्सीलेटर क्या होता था, ऑक्सीलेटर हमारे पास ये एम्पलीफायर होता था, यहाँ पर इनपुट सिग्नल होता था और यहाँ हम क्या देते थे, बीटा, जो फीडबैक था, ओके। और ये हमारा क्या था, आउटपुट था, और आउटपुट से ही हमें क्या मिलती थी, फीडबैक मिलती थी, और इसे हम वी एफ कहते थे और we output. ये कंडीशंस हमने लास्ट के लेक्चर्स में कंप्लीट की है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहां पर हमारे पास दो पार्ट्स आए थे कि बारकाउजन कंडीशंस को प्रूव करने के लिए हमने क्या करना है, ए बी यानी ए बीटा किसके बराबर होना चाहिए? एक के बराबर होना चाहिए। पहले हम क्या करते हैं, एक से बड़ा लेते हैं, क्योंकि इनपुट को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले जब हम वर्किंग को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले इस, इस फील्ड का यूजेबल लिया जाता है, बाद में इसे नेग्लिजिबल कर दिया जाता है। तो कहने का मतलब हम ये ऐसे भी कह सकते हैं कि ए बीटा की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, एक के बराबर होनी चाहिए। अब यहाँ पर सेकंड बात क्या थी, टू पाई फेज होना चाहिए। कितना होना चाहिए कि फेज होना चाहिए? टू पाई। तो टू पाई फेज होना चाहिए और ए बीटा की वैल्यू कितनी होनी चाहिए हमारे पास, वन होनी चाहिए। और यहाँ पर ए क्या है, एम्पलीफायर है, और यहाँ बीटा क्या है, फीडबैक है। तो ये बेसिक बात आपको पता होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। अब सर्किट के अंदर देखिए, अब जब कॉमन अमीटर ट्रांसमीटर एम्पलीफायर होगा, यानी ये हमारे पास होता है कॉमन अमीटर, हम वो भी पार्ट डिस्कस करेंगे। पहले हम इस यूनिट को स्टार्ट किया है, तो जो ई वाला पार्ट्स होगा, जो ये वाला पार्ट्स है थर्ड वाला इमीटर वाला, वो तो ग्राउंड किया है। अब जब ग्राउंड करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, अब जब इक्विवेलेंट सर्किट बनाएँगे, अब इक्विवेलेंट सर्किट कौन सा है हमारे पास, इक्विवेलेंट सर्किट ये है। अब इक्विवेलेंट सर्किट को बनाने का मेन फंडा क्या होगा, यहां पर हमने एक वोल्टेज रूप में लगाया है जिसको हम लिखेंगे G M V B E, G M V B E. ये पैरामीटर्स होते हैं जिनको हमने फर्स्ट लेक्चर्स के अंदर यानी फर्स्ट यूनिट के अंदर कंप्लीट किया था एच पैरामीटर के अकॉर्डिंग। एच पैरामीटर के अकॉर्डिंग हमने जी एम वी बी को डिस्कस किया था। अब यहां पर इंपॉर्टेंट बात, जो जो इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं आपने नोट करनी है, इंपॉर्टेंट्स। अब जी एम वी बी जो ई है वो आगे किसके साथ, R note, R note resistance है, यानी टोटल रेजिस्टेंस है। और आगे वही पैटर्न हमने यहां पर लाया है। अब देखिए अब वर्किंग किस तरीके की होगी, वर्किंग को समझते हैं पहले। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, अब ये जो फीडबैक होगा, अब फीडबैक वाला कौन सा हमारे पास कंपोनेंट होगा। अब यहां देखिए मैं आपको बता रहा हूं कि ये जो पार्ट्स है ये सारा का सारा यहां से यहां तक, ये किसका काम करेगा, एम्पलीफायर का कार्य करेगा। किसका कार्य करेगा, एम्पलीफायर का। ध्यान से देखिए आप, ये सारी की सारी वर्किंग, ये ई को क्या मैंने किया ग्राउंड, ये हमारे पास जो ई एनपीएन सर्किट होता है, एनपीएन और पीएनपी, अपन डिस्कस करेंगे एनपीएन और पीएनपी क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है, हमारे पास जो ग्राउंड के अंदर जीएमवीबी जो प्राप्त हुए, पैरामीटर्स प्राप्त हुए हैं, उसके लिए ई को ग्राउंड किया है जो कि हमारा सी जीरो है। Z2 और Z3, यानी Z2 और Z3 starting के अंदर इनपुट क्या होगा, Z1। Starting कहां से है, 1 के अंदर इनपुट कितना है, Z1। तो इनपुट क्या होता है, जब हम इस तरीके का इक्विवेलेंट सर्किट बनाते हैं तो हमारे पास इनपुट किस तरीके, तो इनपुट सर्किट जो होता है वो हमारे पास प्राप्त हो।
तो ये वाला जो पार्ट्स होगा, इतना इतना पार्ट्स जो है ये एम्पलीफायर का यूज करेगा, परंतु Z1 वाला हिस्सा जो है वो फीडबैक के रूप में होगा और फीडबैक से यहां से कनेक्ट होकर कहां जा रहा है, ये ये हमारे एम्पलीफायर को जा रहा है। यानी मैं इक्विवेलेंट सर्किट की बात करूं, जो Z1 वाला पार्ट्स है वो फीडबैक की वर्किंग कर रहा है और ये वाला पार्ट जो है वो हमारे पास क्या कर रहा है, एम्पलीफायर की। और हमें चाहिए क्या होता है ऑसिलेटर को बनाने के लिए, एक एम्पलीफायर चाहिए और एक क्या चाहिए हमारे पास, फीडबैक चाहिए। ओके, चलिए आगे। अब अपन क्या करेंगे, अब देखिए, अब जब वर्किंग स्टार्ट कर रहे हैं, पहले हम इन सभी Z1 Z2 के लिए एक ZL यानी एक लोड प्रतिरोध के लिए, अम, लेट कर लेते ताकि हमारे पास जो सर्किट है वो क्या हो, इक्विवेलेंट हो। क्या हो, इक्विवेलेंट। तो देखिए अब Z2 की बात करूं, Z2 जो है Z1 plus Z3, Z2 जो है Z1 plus Z3, और यहां पर तीनों इक्विवेलेंट के रूप में है, यानी Z1, Z2 और Z3। हमने Z3 circuit को एज it is क्या कर दिया, लेट कर लिया। यानी ये सारा प्रोग्राम क्या कर दिया हमने, ZL को मान लिया। अब देखिए, अब हमें सर्किट बनाने के लिए क्या चाहिए, A beta is equal to one. Barkhausen condition के अनुसार, बार्कहाउजन कंडीशन के अनुसार क्या चाहिए, A beta is equal to one. अब ए बीटा कहां से आएगा, देखिए ए, ए की वैल्यू कहां से आएगी हमारे पास, ए क्या होगा इनपुट के लिए, ए जो हमारे पास होता था यानी वी आउटपुट और वी इनपुट। ए का मीनिंग क्या था, वी आउटपुट और वी इनपुट, यानी हम वी आउटपुट को कैलकुलेट करते थे तो ए वी इनपुट आता था। ओके, और यदि हम ए निकालें तो वी आउटपुट इनटू अपॉन के अंदर वी इनपुट। तो ये हमारे पास क्या आती थी, जस्ट कंडीशंस आती थी। क्या आती थी, जस्ट कंडीशंस आती थी। अब देखिए, अब हमारे पास जो है ए, अब हम ए की वैल्यू को कैलकुलेट करना चाहते हैं, ए की वैल्यू को, तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, ए की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए we note चाहिए और क्या चाहिए, वी इनपुट। और वी इनपुट कितना है, V B E, V input कितना है, वी बी ई। ओके, अब वी आउटपुट चाहिए। आउटपुट के रूप में हमारे पास क्या है, देखिए वी आउटपुट चाहिए। आउटपुट कब आएगी, जब G M V B E और are note और जेड एल का क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन। अब देखिए we note को कैलकुलेट करने के लिए क्या होगा, माइनस का जी एम वी बी ई। अब देखिए, अब यहां पर माइनस का निशान क्यों लगाया गया, सबसे इंपॉर्टेंट बात देखनी है आपने, माइनस का चिन्ह क्यों लगाया गया जी एम वी बी ई के अंदर। अब जब वर्किंग स्टार्ट हो रही है, जब वर्किंग स्टार्ट हो रही है तो यहां देखिए आप, ये किसकी ओर है, ये ग्राउंड की ओर है। परंतु जब हम स्टार्टिंग करेंगे, स्टार्टिंग से इक्विवेलेंट सर्किट को बनाएंगे, तो बनाने के लिए हमारी जो धाराएं होंगी वो क्या करेंगी, इससे विपरीत चलती हैं। तो विपरीत चलने का मतलब क्या हुआ, क्योंकि यहां पर सर्किट ग्राउंड में नहीं जानी, क्योंकि जगह देखिए जब हमारे पास कोई भी धारा आएगी, यदि हम इसकी ओर मूव करेंगे तो ग्राउंड में चली गई, हमें ग्राउंड में नहीं पहुंचाना, हमें सर्किट को चलाना है। तो सर्किट को चलाने के लिए इसकी धारा को रिमूव करना पड़ेगा, यानी इसके डायरेक्शन को चेंज करना पड़ेगा। और डायरेक्शन को चेंज करने के लिए हमारे पास क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे, नेगेटिव करेंगे। अब देखिए, अब एक तो are note है और एक जेड एल है। Are note Z L कहां पर है? Are note और जेड एल सीरीज के अंदर है, R naught plus Z L. तो ये हमारे पास we note की वैल्यूज आ गई। अब हमें ए चाहिए, ए चाहिए तो क्या होगा, माइनस का G M V B E R naught Z L R naught plus Z L upon के अंदर क्या आएगा, we input कितना है, वी बी, वी बी से वी बी कैंसिल, तो माइनस का G M R naught Z L R naught plus Z L. A की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर लिया यहाँ से, ए की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें बीटा चाहिए, और बीटा आती हम बारकहाउसेन कंडीशंस का लगाएंगे और हमारे पास रिजल्टेंट आएगा कि सेल्फ एग्जिस्टेंस के लिए कौन से ऑसिलेशन के लिए हमारे पास वर्किंग आनी चाहिए। तो देखिए प्लीज, अब ए की वैल्यू हमारे पास आई, हमने ए की वैल्यू को यहाँ क्या कर देते हैं, नोट डाउन कर लेते हैं, ताकि हमें आने वाले डेरिवेशन में जो कैलकुलेशंस आएंगी उसको हम नोट कर पाएं। ओके, तो यहाँ R naught plus Z L, A की वैल्यू एज it is हमारे पास प्राप्त हो गई, ए की वैल्यू एज it is हमारे पास प्राप्त हो गई। अब देखिए, अब ए की वैल्यू हमारे पास प्राप्त होते ही अब हमें फीडबैक चाहिए, फीडबैक। अब फीडबैक क्या होगा, we feedback क्या होता है, we feedback होता है बीटा इनटू वी आउटपुट। अब हमने लास्ट के लेक्चर्स में किया था कि we feedback क्या था, बीटा और we output का मल्टीप्लाई, और यदि आप बीटा कैलकुलेट करें तो V F upon V output. Okay, same ही बात है, सिर्फ हमने चेंज किए वैल्यूज को। अब देखिए वी एफ कैलकुलेट करने के लिए बीटा चाहिए, बीटा को एज it is रखते हैं, इनटू वी आउटपुट कितना है, we output अभी कैलकुलेट किया था, we output के लिए माइनस का G M V B E R naught Z L R naught plus Z L. Okay, तो ये हमने क्या किया था, कैलकुलेट किया था। अब बीटा को कैलकुलेट करने के लिए बीटा क्या है हमारे पास, बीटा वी जेड एल। अब वी जेड एल जो, अब जब हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए बीटा की वैल्यू, तो या तो वैल्यूज पुट कर दो या वैल्यूज को रिमूव कर दो, क्योंकि हमें we note के रूप में चाहिए। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बीटा, अब बीटा क्या आएगा, V F upon V naught, और वी एफ की वैल्यू क्या आएगी, Z one Z one plus Z three. क्यों आएगी वी एफ, वी बने फीडबैक, फीडबैक के लिए क्या आएगा, जेड वन जो है वो इन दोनों के क्या है हमारे पास पैरेलल के अंदर है, तो Z one Z one plus Z three. तो यहां पर बीटा की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, Z one Z one plus Z three. Okay, हमारे पास ए भी है बीटा भी है, दोनों की वैल्यूज को रखते हैं, देखते हैं क्या रिजल्टेंट आता है। ए बीटा कितना आएगा, वन, तो यहां पर रखिए वैल्यू माइनस का G M R naught Z L R naught plus Z L into Z one Z one plus Z three is equal to one, is equal to कितना आ गया वन। हमने एज इट इज वैल्यू को यहां पुट कर दिया, एज इट इज वैल्यू को क्या किया यहां पर पुट कर दिया। और अब देखिए, अब आर नोट और आर नोट और minus G M, R naught और माइनस जी एम को हम क्या मान सकते हैं, आप ए वी मान सकते हैं। ए वी, ए वी क्या होगा, एम्पलीफायर वोल्टेज, एम्पलीफायर वोल्टेज या एज इट इज पड़ा रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है, आप लेट कर लें तो ताकि इसकी कैलकुलेशन जो है, जब हम कैलकुलेशन करने वाले हैं तब वहां पर क्या होगा, हमें आसानी होगी। ओके, तो देखिए करिए आप, यहां पर मैंने पुट किया है, पुट ए वी क्या आएगा, माइनस जी एम। ओके, तो यहां लिख दीजिए आप माइनस का A V Z L R naught plus Z L Z N Z one plus Z one plus Z three, multiply कीजिए आप। अब डिवाइडेशन करना है हमें, कैलकुलेशन करनी है और कुछ भी नहीं करना। अब देखिए R naught plus Z L, यहाँ क्या आएगा Z one plus Z three, अब यहाँ से मल्टीप्लाई होगा माइनस का A V Z L Z one plus Z three. Okay, Z one plus क्या आ जाएगा हमारे पास, जेड थ्री आ जाएगा। अब, अब क्या करेंगे, अब यहां पर देखिए, अब हमें जस्ट कॉमन्स लेना है, क्या लेना है, जस्ट कॉमन लेना है। कॉमन की वैल्यू को हमने यहां पर सेट करना है। ओके, अब देखिए, अब या तो आप इस स्टेप का यूजेबल कर सकते हैं, या आप ऐसे करिए Z one plus Z one plus Z three को एज इट इज पड़ा रहने दीजिए और जेड एल की वैल्यू रखनी, क्योंकि हमें जेड एल की वैल्यू रखनी पड़ेगी। जेड एल की वैल्यू क्या थी हमारे पास, जेड एल की वैल्यू हमने स्टार्टिंग के अंदर कैलकुलेट की थी Z two Z one plus Z three, Z one Z two और जेड थ्री। तो वैल्यू रखिए आप, माइनस का ए वी क्या आएगा यहाँ पर, Z two Z one plus Z three upon के अंदर Z one Z two Z three. Okay, upon के अंदर are note plus क्या आएगा, Z one Z two Z one Z three upon के अंदर जेड वन जेड टू और जेड थ्री इन टू के अंदर हमारे पास यही पैटर्न चल रहा है और बराबर में कितना है, वन है, बराबर में कितना चल रहा है, एज इट इज वन चल रहा है। यानी हम ए बीटा की वैल्यू, यानी हमें अभी ए बीटा की वैल्यू को पुट किया है, ए बीटा की वैल्यू को हमने रखा है। तो देखिए आप नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या करेंगे अपन, बस कैलकुलेशन करनी है। कैलकुलेशन से जैसे जैसे आप कैलकुलेशन करते जाएंगे आपके पास आंसर आएगा। ये, ये वैल्यू से ये वैल्यू कैंसिल, तो क्या आएगी यहाँ पर, यहाँ पर वैल्यू आएगी माइनस का A V Z two Z one plus Z three upon के अंदर, अब ये मल्टीप्लाई के अंदर जाएगा R naught Z one Z two Z three प्लस के अंदर क्या आएगा, Z two Z one plus Z three, multiply के अंदर था Z one Z two plus Z three. Okay, तो ये हमारे पास एज इट इज वैल्यूज आ गई, ये हमारे पास क्या आ गई, एज इट इज वैल्यूज आ गई। अब देखिए, अब Z one Z two Z three जो है, यदि हम उसे शुद्ध यानी उसे प्योरिटी, उसे प्योरिटी इंपीडेंस को माना जाए तो मेरे पास Z one Z two Z three की वैल्यू क्या आएगी, जे ओमेगा वन और यहाँ जे ओमेगा टू और जेड थ्री क्या आएगा, जे ओमेगा थ्री। ओके, यदि इसे शुद्ध, यदि इसे शुद्ध इंपेरिटी माना जाए यानी ओमेगा की जगह एक्स वन लिख दीजिए आप, एक्स टू, एक्स थ्री और एक्स थ्री, यानी तीनों इंपीडेंस माने जाएं तो हमारे पास ये वैल्यू कैलकुलेशन होगी। तो रखिए वैल्यू आप, रखते ही A V Z two Z one plus Z three into Z one Z two plus Z three, upon के अंदर क्या आएगा, are note की जगह, are note की जगह क्या आएगा, J X one J X two plus J X three. Okay, अब ये वैल्यू हमारे पास एज इट इज प्राप्त होगी, ये वैल्यू एज इट इज होगी। अब यहाँ पर भी आप वैल्यू रख दीजिए, क्या रखेंगे यहाँ पर, X two X two plus X three, okay, और यहाँ क्या आएगा, एक्स टू और यहाँ X one plus X three. Okay, अब यहाँ जे क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ जे आते ही जे से जे वैल्यू कैंसिल, तो ये दोनों वैल्यू कैंसिल हो जाएंगे। कैसे होंगे देखिए, यहाँ पर जे लिखा, यहाँ पर जे लिखा, अब जे क्या आएगा, कॉमन आ जाएगा। जे कॉमन आते ही इधर से जे कॉमन आएगा, ये इधर से जे कॉमन आएगा, ऊपर से जे कॉमन, और जे से जे क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो ऊपर से जो आइटा वाली वैल्यूज हैं वो कैंसिल हो जाएगी, सिर्फ इस स्टेप के अंदर वैल्यूज आएंगी हमारे पास। अब इस स्टेप के अंदर वैल्यूज आएंगी तो हम जानते हैं, वी नो डैट, अब इसका फेज कितना होता था, टू पाई। यदि हम टू पाई फेज लें तो यहाँ पर J X one, J X two, J X three, ये कितने हो जाएंगे, शून्य हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। क्यों, फेज कितना है इसका, जीरो है, तो हम क्या लेंगे, इमेजिनरी वाला पार्ट्स नहीं लेंगे, कौन सा लेंगे, प्योरिटी वाला पार्ट्स। कौन सा लेंगे, प्योरिटी वाला पार्ट्स को लेंगे। ओके, अब ऊपर क्या बचा हमारे पास, माइनस का ए वी एक्स टू जो है, अब देखिए X one plus X three और यहाँ पर क्या आएगा, X one plus X three और एज इट इज आ जाएगा ऊपर, यहाँ एक्स वन और यहाँ हमारे पास ये वैल्यूज आ जाएगी। ओके, अब देखिए, अब हमारे पास एज इट इज जो वैल्यूज हैं, यानी X one plus X two जो है, एक्स वन एक्स टू जो है, ये एक्स वन एक्स टू और नीचे क्या आएगा हमारे पास एक्स वन, क्या आ जाएगा as it is X one जो हमारे पास वैल्यू आ जाएंगी, क्योंकि हमने यहाँ पर एक्स टू का क्या किया था, मल्टीप्लाई किया था, क्योंकि हमारे पास एक्स टू था यहाँ, ठीक है। तो एक्स टू का मल्टीप्लाई एज इट इज हमारे पास है, इस स्टेप को हमने लिखना यहाँ भूल गए थे, तो यहाँ पर X two X one plus X three as it is आप लिख दीजिए, देखिए माइनस का A V X two X one plus X three, okay, और यहाँ क्या आता है एक्स टू है मल्टीप्लाई के अंदर और माइनस का X two X one plus X three और यहाँ X one plus X three, तो एक से एक कैंसिल हो जाएगा और मेरे पास एक्स टू से एक्स टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बनेगा एक्स वन, तो यहाँ A V X one X one plus X three, okay, तो ये वैल्यूज आ जाएगी ए बीटा की, किसकी आ जाएगी ए बीटा की मेरे पास आ जाएगी वैल्यूज। ओके, अब यदि इसको ए के बराबर रखना है, इसको ए के बराबर रखना है, तो ए के बराबर रखते ही मेरे पास क्या आएगा, यदि मैं इसको ए के बराबर रखूंगा तो ए वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, ए वी की वैल्यू आ जाएगी एक्स वन, यानी मैं इसको ए के बराबर रखिए माइनस का A V X one X one plus X three, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा X one plus X three upon के अंदर एक्स वन, ये आ जाएगा ए वी, ये क्या आ जाएगा ए वी। तो क्या कहना चाहता है, क्या कहना चाहता है कि एवरेज जो वैल्यूज हैं, जो हमारे पास ए वी कितना था, अब हम ए वी की वैल्यू लिखेंगे, ए वी कितना था माइनस का G M V B E X two plus X three upon X one. कहना चाहता है कि यदि दोनों इंपिडेंस को जोड़कर ये फीडबैक के रूप में लिया जाए तो हमारे पास क्या बनेगा, एग्जिस्टेंस ऑसिलेटर बन जाएगा, क्योंकि हमने बारकाउजन कंडीशन का यूजेबल किया है, बारकाउजन कंडीशन को सेटिस्फाई किया है, तो इसलिए ये परिपथ कहना चाहता है, ये सर्किट कहना चाहता है कि यदि इतने पार्ट्स को एम्पलीफायर और ये वाले पार्ट्स को फीडबैक के रूप में लिया जाए तो हमारे पास क्या बनेगा, एग्जिस्टेंस ऑसिलेटर बनेगा, और इससे इस ऑसिलेटर का क्या होगा, निर्माण होगा और हमारे पास वेव्स प्राप्त होंगी। बस इसकी वर्किंग कहना चाहती है, इसकी वर्किंग को शो कराने का बेटर यही तरीका है कि कहना क्या चाहता है। आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम सर्किट्स पढ़ने वाले ऑसिलेटर के, कोलपिट, हार्टले और क्लैप और वीन ब्रिज पढ़ने वाले हैं, तो उनमें से इन सभी क्रियाओं का, इन सारी वर्किंग का यूजेबल लेंगे हम। हम ये कहना चाहता है कि इस, इस टॉपिक के माध्यम से ये कहना चाहता है कि आप स्टेप बाय स्टेप चल बारकाउजन कंडीशन को निकाल लीजिए और वो कंडीशन सेटिस्फाई होती है जिससे हमें ये पता लगता है कि कौन सी कंडीशन के लिए, यानी x two plus x three क्या होंगे दोनों सीरीज के अंदर, और एक्स वन पैरेलल यानी फीडबैक के रूप में लिया जाए तो हम यहाँ पर सर्किट का निर्माण कर सकते हैं। बेसिक कंसेप्ट यही है। ओके, तो यहां तक हमने क्या किया, circuit requirement of self existence oscillator को कंप्लीट किया है। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। आपने दोनों फिगर्स बनाने हैं, सारी डेरिवेशन जो है आपने प्रॉपर करना है। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही, और आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, और यदि मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। ओके, तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में नए ऑसिलेशन के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप घर रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you all of you.